हेलो दोस्तों, इन्फो करनेट चैनल में आप सभी का स्वागत है आज इस वीडियो में हम टॉप टेन थ्रिलर सस्पेंस मूवी देखने वाले हैं जो की स्टार्टिंग से लेके एंड तक फुल ओफ थ्रिल एंड ट्विस देंगे अगर आप ऐसे मूविस के भैन हैं तो चले स्टार्ट करते हैं इस लिस में टॉप टेन पे आती है 2007 में रिडिस होई जोडियाक ये मूवी ट्रू इवेंट पे आदारित है रॉबर्ट ग्रेसमी जो की एक कार्टूनिस्ट है उस केस को सॉल करने का सोचता है सीरियल किलर जो की बहुत सारे क्लूज छोड़ देता है तबी भी इस केस को सॉल करना मुश्किल होता है नंबर 9 पे 2007 में रिलिज हुई बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले आसकर विनर मूवी गेट आउट इस मूवी में अमेरिकन अफ्रिकन मैन क्रीस जो की विकेंड प्लान करता है अपने गल्फ्रेंड के घर हाला कि वहाँ पहली बार सब नॉर्मल लगता है लेकिन आगे की थ्रिलर सस्पेंस एक्स्पिरियन्स करने के लिए आप ये मूवी जरूर देखिए भूग richil ॥ अपरानल अहुल भूज भूवी जरू़ग heze जप्रश्वा आई नाओ स्चीन्स कि अव्रद्वी छूडनी। प्छ्रेटो नमबर एट पे आते हैं 1999 में रिंगिज हुई ड्रामा थ्रिलर मुवी फाइट क्लब ये एक यूनिक मुवी है शांदार पदर्शन, अशर जनेक दुरुष्य और बहुत कुछ जैसा आपने फईले कभी नहीं देखा है नमबर साथ पे आते हैं वन अप देख साइकोलोजिकल थ्रिलर मुवी गॉन गॉन गॉल्ड जो की 2014 में रिलीज हुई है मुवी का एक्टर नीक जिसको पता चलता है कि उसकी वाइप, एमी उनके 5th anniversary पे missing है इस मुवी में ऐसे ऐसे unpredictable scenes है जिससे आपके होश उड़ जाएंगे नमबर 6 पे आते हैं 1995 में रिलीज हुई मुवी 7 एक serial killer 7 deadly sins के अनुसार लोगों का murder करना शुरू कर देता है इस case को solve करने के लिए दो detective लगे हुए है यह मुवी एक dark, monoranjak thriller और जिसके final scenes के लिए सबसे shocking वाला रह से बचता है यह तर सबसे बस्चेंगी यहां अजनके य्पट्व लोग इस प्रीज वाल रूच्छ्व नच्त टूच्छ्वेश भाज़ लूच्छ्वेश वाल अजिस्वेश पाइव तू ऑ्रीज्द्च्ट्ट्ट के लिए। नम्र फाइव पे आते हैं 2000 में रिलीज हुई थ्रीलर मिस्ट्री मुवी मुमेंटो लियोनार्ड शल्बी जिसको भूलने की बीमारी है बस उसको अपनी वाइब को मार डाला है यह याद होता है वो रिवेंज लेना चाहता है उसके लिए वो नोट्स और टेट्टूस का यूज करता है अगर अपने बॉलियूड की गजनी मुवी देखी है तो यह मुवी आपक को जरूर देखने चाहिए तो आपको देखना है कैसे वो अपने वाइब के किलर को धूनता है नमबर चार प्याती है लियोनार्ड डिक अप्रियो की शटर आइलन्द 1954 में बोस्टन के शटर आइलन्द एक मरीज लापता होने की जाश करने के लिए अमेरिका के मार्शल टेडी डेनियल को सोपा गया है वो अपने पर्सनल रिजन्स से एक असाइन्मेंट के लिए जोर दे रहा है शटर आइलन्द एक ब्रिलियंट लिफ साइकोलोजिकल थ्रिलर है जो आपको पूरी फिल्म के दोरान रोके रखता है नमबर 3 पे आते हैं 2006 मेरे रिलिज हुई द प्रेस्टी दो दोस्त और पॉपिलर मैजेशियन एक ट्राइडी जी के वज़े से एनिमी बन जाते हैं वो खुद को बेटर पू करने के लिए अपना सब कुछ समर्फित करते हैं प्रेस्टीज एक ऐसी फिल्म है जिससे आपको कम से कम दो बार देखना होगा सिर्फ इसने नहीं क्योंकि यह एक फंटास्टिक मूवी है आप उन चीजों को नोटीस कर पाएंगे जो आपने पहली बार फिल्म देखते समय नोटीस नहीं की तो इस लिस में नंबर टू प्याती है इस लिस में नंबर टू प्याती है इंसिप्शन जो की 2010 में रिलीज हुई है यह एक intense complex story है जो की हर टाइम imaginative and entertaining लगती है इस नूवी ने sound और visual केटेगरी में 4 ओसकर जीते है मुवी में दिखाया गया है लोगों के dreams में जाके information चुराना और उनके ideas को implement करना इस में नंबर वन पे आते है 1991 में रिलीज हुई The Silence of the Lump यह एक cinematographic masterpiece मुवी में से एक हुए इस मुवी को उस साल best picture, best actor, best actress, best director और best adapted screenplay केटेगरी में ओसकर मिले है यह बे ट्रेनिक Clarice Starling एक serial killer के case की investigation की इंचाज है इस case की mystery solve करने के लिए psychopathic serial killer जो की former psychiatric है उसकी help लेनी पड़ती है तो आप इस case का अंदाजा लगा सकते है तो यह थी top 10 suspense thriller movie जो की आपको जरूर देखनी चाहिए तो इस category में आपको इसके अलावा और कोई movies अच्छी लगी है तो आप comment section में जरूर mention कर सकते है तो आज के वीडियो में बस इतना ही तो मिलते है अगले वीडियो में अगर आपने इस channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe करना मत बूलिएगा